लाल सिंग चड़ा में आमिर खान और नागा चड़ा लाल सिंग चड़ा की रिलीज का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं वहीं फिल्म से जुड़ी ये नई जानकारी निश्चित रूप से प्रत्याशा और जग्यासा को और भी अधिक बढ़ा देगी सूतरों की माने तो फिल्म का पहला कट देखने के बाद निर्माताओं ने आमिर खान और नागा चेतन्या की ओन स्क्रीन जोड़ी और उनके अभिने को इस हद तक पसंद किया है कि उन्होंने फिल्म में अभिनेताओं के बीच और सीन्स को शामिल करने का फैसला किया है एक सूतरे ने बताया फिल्म का पहला रश देखने के बाद विशेश रूप से आमिर और नागा के द्रिश्यों को देखने के बाद जिस तरह से वो सामने आए हैं उससे निर्माता आज चर्य चकित रह गए है सर्वसमत्ती से फिल्म निर्माता अदवेट चंदन और लेखक अतुल कुलकरणी को लगता है कि आमिर और नागा की आन स्क्रीन केमिस्ट्री फिल्म की सबसे बड़ी यूएसपी में से एक है और इसलिए उन्होंने म्यूचुली अभी नेताओं के अधिक द्रिश्यों को शामिल करने का फैसला किया जिससे फिल्म को और अधिक रोचक बनाने में फायदा होगा ये वाकई में सुनने में बेहच दिल्चस्प लग रहा है अगर सेट के सूतरों की माने तो आमिर नागा की जोड़ी कॉमेडी क्लासिक अंदाज अपना अपना से आमिर सल्मान खान जोड़ी जितनी प्रसिध हो सकती है भई इस उमीद को और भी आगे बढ़ाते हुए आमिर ने पिछले साल एक पगड़ी के साथ सर्दार का लुक रिवील किया था जिसे बेहत पसंद किया गया था लाल सिंग चड़ा में आमिर खान और करीना कपूर खान नजर आएंगी और इसे अदवे चंदन ने डायरेक्ट हिया है जिसमें प्रीतम का म्यूजिक और अमिता भटाचार्या के लिरिक्स है ये फिल्म वॉयकॉम 18 स्टूडियोज द्वारा प्रस्तुत की गई है भारत भर में सौ से अधिक स्थानों पर फिल्म आई गई गई प्रोटागनिस्ट की यात्रा के अलग-अलग टाइम पिरियड में फैली हुई है लाल सिंग चड़ा आमिर खान प्रोडक्शन्स वॉयकॉम 18 स्टूडियोज और पैरा माउंट पिक्चर्स द्वारा निर्मित है 2022 में 14 एपरिल को बेसाखी के अवसर पर दुनिया भर के सिनेमा घरों में रिलीज होगी तो दोस्तों आप इतने समय बाद आमिर खान को बड़े परदे पर देखने के लिए कितने एक्साइटेड है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए और देखते रही हमारा चैनल वालिग्राद स्टूडियोज